Hello everyone, my name is Umesh Rajoria. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं equipotential surface के बारे में। साथ ही हम equipotential surface से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन हमारे दिमाग में ये आता है कि equipotential surface का मतलब क्या होता है। तो जैसा कि इसका नाम है equipotential surface, यानी कि ऐसी सरफेस जिसके हर एक पॉइंट के ऊपर इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल की वैल्यू सेम होती है, उसे हम equipotential surface कहते हैं। यानी कि अगर हम equipotential surface की डेफिनेशन बनाएं तो हम कह सकते हैं that surface at every point of which electric potential is the same is called an equipotential surface. जो equipotential surface है वो रियल भी हो सकती है और इमेजिनरी भी हो सकती है। चलिए इसे एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। मान लेते हैं कि एक चार्ज है Q। इस चार्ज से r distance पे अगर हम इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल की वैल्यू कैलकुलेट करें तो इसका फॉर्मूला होगा V equals to one upon four pi epsilon naught Q by R। अब अगर हम इस चार्ज को सेंटर मानते हुए इसके चारों तरफ एक इमेजिनरी स्फेयर ड्रॉ करें तो उस स्फेयर की सरफेस पे हर एक पॉइंट के ऊपर जो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल है उसकी वैल्यू होगी V equals to one upon four pi epsilon naught Q by R। यानी कि हर एक पॉइंट के ऊपर जो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल है उसकी वैल्यू सेम रहेगी। तो इस चार्ज के चारों तरफ ये जो इमेजिनरी स्फेयर हमने कंसिडर किया है इसे हम एक equipotential surface कह सकते हैं। इसी तरीके से मान लेते हैं कि हमने एक मेटल बॉडी या कंडक्टर को इलेक्ट्रिकली चार्ज किया हुआ है। जब हम किसी भी कंडक्टर को इलेक्ट्रिकली चार्ज करते हैं तो इसकी पूरी सरफेस के ऊपर हर एक पॉइंट के ऊपर जो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल है उसकी वैल्यू सेम होती है। यानी कि यहाँ पे जो कंडक्टर की सरफेस है वो एक equipotential surface मानी जा सकती है। यहाँ पे जो कंडक्टर की सरफेस है वो एक रियल सरफेस है, यानी कि यहाँ पे जो equipotential surface है वो रियल में होगी। जबकि यहाँ पे जो हमने चार्ज के चारों तरफ एक स्फेयर कंसिडर किया था वो एक इमेजिनरी सरफेस है, यानी कि ये जो स्फेयर है ये एक इमेजिनरी equipotential surface होगा। तो चलिए अब हम equipotential surface से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करते हैं। यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट है, no work is done on moving the test charge from one point to the other point on equipotential surface. यानी कि किसी भी चार्ज को equipotential surface के ऊपर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने में हमें कोई भी वर्क नहीं करना पड़ता। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं कि ये कोई equipotential surface है और इसके ऊपर ये कोई दो पॉइंट्स हैं ए और बी। हम एक चार्ज क्यू को ए पॉइंट से बी पॉइंट की तरफ लेके जाते हैं और मान लेते हैं कि इसके लिए जो हमें वर्क करना पड़ेगा वो है डब्ल्यू ए बी। अब क्योंकि ये एक equipotential surface है इसलिए इसके ए पॉइंट और बी पॉइंट के ऊपर जो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल है उसकी वैल्यू सेम रहेंगी। अब हम यहाँ पे ये प्रूव करेंगे कि इस चार्ज क्यू को ए पॉइंट से बी पॉइंट तक ले जाने में हमें जो वर्क करना पड़ेगा डब्ल्यू ए बी वो जीरो होगा।
हम जानते हैं कि जो वर्क, चार्ज और इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल है उसमें रिलेशन होता है W A B upon Q equals to V B minus V A, यानी कि किसी भी चार्ज को इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने में जो हमें वर्क करना पड़ता है, अगर हम उस वर्क को उस चार्ज से डिवाइड कर दें तो वो उन दोनों पॉइंट्स के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस के इक्वल होगा। अब यहाँ पे इस equipotential surface के लिए ए और बी पॉइंट के ऊपर पोटेंशियल की वैल्यू सेम है, तो इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग जो V B minus V A है वो जीरो होगा। तो यहाँ से जो डब्ल्यू ए बी है उसकी वैल्यू निकल के आएगी जीरो। यानी कि हम कह सकते हैं कि अगर हम किसी भी चार्ज को equipotential surface के ऊपर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक लेके जाते हैं तो उसके लिए जो हमें वर्क करना पड़ेगा वो हमेशा जीरो होगा। जो equipotential surface है उसकी सेकंड प्रॉपर्टी है the equipotential surface through a point is normal to the electric field at that point. यानी कि किसी भी पॉइंट से पास होने वाला जो equipotential surface होता है वो उस पॉइंट के ऊपर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा उसके हमेशा नॉर्मल या परपेंडिकुलर होगा। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं कि ये कोई equipotential surface है। अब हम एक वन कूलम पॉजिटिव चार्ज को इस सरफेस के ऊपर पॉइंट ए से पॉइंट बी की तरफ मूव करते हैं। मान लेते हैं कि इसके लिए जो डिस्प्लेसमेंट हुआ वो है डी आर और हमें जो एक्सटर्नली वर्क करना पड़ा वो है डब्ल्यू ए बी। अब हम जानते हैं कि equipotential surface के ऊपर किसी भी चार्ज को मूव करने में किया हुआ वर्क हमेशा जीरो होता है, यानी कि डब्ल्यू ए बी यहाँ पे जीरो होगा। इस वन कूलम चार्ज को पॉइंट ए से पॉइंट बी तक मूव करने के लिए जो हमने वर्क किया है इसको कैलकुलेट करने के लिए हम वर्क का बेसिक फॉर्मूला भी यूज कर सकते हैं। वर्क का बेसिक फॉर्मूला होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, यानी कि यहाँ पे डब्ल्यू ए बी होगा एफ डॉट डी आर। जब हम फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के इस डॉट प्रोडक्ट को ओपन करेंगे तो वर्क को लिखा जा सकता है W A B equals to F D R cos theta. अब यहाँ पे हमने जो चार्ज कंसिडर किया है वो है वन कूलम, और हम जानते हैं कि जब भी किसी चार्ज को एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा जाता है तो उस पर लगने वाले फोर्स का फॉर्मूला होता है F equals to Q into E. अब क्योंकि यहाँ पे चार्ज की वैल्यू वन कूलम है इसलिए इस वन कूलम चार्ज पर लगने वाले फोर्स को लिखा जा सकता है एफ इक्वल्स टू ई। यानी कि यहाँ पे इस वन कूलम चार्ज पर लगने वाले फोर्स का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा उस इलेक्ट्रिक फील्ड के मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन के इक्वल होंगे। अब अगर हम F की ये वैल्यू इस इक्वेशन में पुट कर दें तो इस इक्वेशन को लिखा जा सकता है W A B equals to E D R cos theta. अब यहाँ पे इस फर्स्ट इक्वेशन के अकॉर्डिंग हम कह सकते हैं कि इस वन कूलम चार्ज को ए पॉइंट से बी पॉइंट तक ले जाने में जो वर्क हुआ है वो जीरो होगा, जबकि सेकंड इक्वेशन के अकॉर्डिंग इस वर्क को लिखा जा सकता है E D R cos theta. अब यहाँ पे ये दोनों इक्वेशंस इक्वल होनी चाहिए, यानी कि जो E D R cos theta है वो जीरो के इक्वल होगा। अब यहाँ पे ना तो इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है और ना ही डिस्प्लेसमेंट जीरो है, यानी कि यहाँ पे कॉस थीटा जीरो होगा और कॉस थीटा एक ही कंडीशन में जीरो हो सकता है जब थीटा 90 डिग्री हो। अब यहाँ पे ये जो डिस्प्लेसमेंट है ये हमने equipotential surface के ऊपर किया है और यहाँ पे इस इक्वेशन से निकल के आता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड और डिस्प्लेसमेंट एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे। यानी कि सिंपली हम कह सकते हैं कि किसी भी रीजन में जो equipotential surface होती है वो हमेशा उस रीजन में जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसके परपेंडिकुलर होती है।
Equipotential surface की नेक्स्ट प्रॉपर्टी है कि अगर हम एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए Equipotential Surfaces ड्रॉ करें तो ये सरफेसेस हमेशा उस यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर होंगी और साथ ही इनके बीच में जो डिस्टेंस है वो हमेशा इक्वल होगी। यानी कि जितनी डिस्टेंस फर्स्ट और सेकंड सरफेस के बीच में है उतनी डिस्टेंस सेकंड और थर्ड सरफेस के बीच में भी होगी। लेकिन अगर हम किसी भी नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए Equipotential Surfaces ड्रॉ करें तो इनके बीच की डिस्टेंस वेरी करती है, यानी कि चेंज होती है। यहाँ पे मान लेते हैं कि अगर हम लेफ्ट टू राइट मूव करेंगे तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसका मैग्नीट्यूड इंक्रीज होता जा रहा है। तो यहाँ पे ये जो Equipotential Surfaces होंगी ये इस इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर होंगी। साथ ही जिस डायरेक्शन में ये इलेक्ट्रिक फील्ड इंक्रीज हो रहा होगा उस डायरेक्शन में इन सरफेसेस के बीच की डिस्टेंस कम होती जाएगी। यानी कि अगर लेफ्ट टू राइट मूव करने पे इलेक्ट्रिक फील्ड इंक्रीज होता जा रहा है तो यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड सरफेस के बीच में जो डिस्टेंस होगी उसकी कंपैरिजन में सेकंड और थर्ड सरफेस के बीच की डिस्टेंस कम रहेगी। यानी कि नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड इंक्रीज होता जा रहा है उस डायरेक्शन में Equipotential Surfaces के बीच का डिस्टेंस कम होता जाएगा। इसी तरीके से अगर हम किसी भी पॉइंट चार्ज के लिए Equipotential Surfaces ड्रॉ करें तो ये कॉन्सेंट्रिक स्फेयर्स होते हैं, यानी कि चार्ज को सेंटर पे मानते हुए हम इसके चारों तरफ जो भी स्फेयर्स ड्रॉ करेंगे ये सब Equipotential Surface होंगी। फॉर एग्जाम्पल चार्ज के चारों तरफ ये जो स्फेयर है इसकी पूरी सरफेस के ऊपर जो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल है वो सेम रहेगा। इसी तरीके से ये जो दूसरा स्फेयर है इसकी पूरी सरफेस के ऊपर जो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल है वो सेम होगा। तो इस तरीके से चार्ज को सेंटर पे मानते हुए हम जितने भी स्फेयर्स ड्रॉ करेंगे ये सभी कॉन्सेंट्रिक स्फेयर्स Equipotential Surface होंगे। इसी तरीके से हम एक इलेक्ट्रिक डायपोल के लिए भी Equipotential Surfaces ड्रॉ कर सकते हैं। हम जानते हैं कि जो इलेक्ट्रिक डायपोल है वो दो इक्वल मैग्नीट्यूड के बट अपोजिट नेचर के चार्जेस का एक सिस्टम होता है। हम जानते हैं कि जो अपोजिट चार्जेस हैं उनके बीच में अट्रैक्शन होता है, तो यहाँ पे जो Equipotential Surfaces हैं वो भी एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट होते हुए आपको दिखाई देंगी। इसी तरीके से अगर हम दो आइडेंटिकल पॉजिटिव चार्जेस के लिए Equipotential Surfaces ड्रॉ करें तो जैसा कि हम जानते हैं कि जो सेम टाइप के चार्ज है वो हमेशा एक दूसरे को रिपेल करते हैं, तो इन चार्जेस के बीच में जो Equipotential Surfaces हैं वो एक दूसरे से रिपेल होती हुई आपको दिखाई देंगी। तो इसे हम सिंपली इस तरीके से याद रख सकते हैं कि दो अपोजिट पॉइंट चार्जेस के बीच में जो Equipotential Surfaces है वो एक दूसरे से अट्रैक्ट होती हैं, जबकि दो सेम टाइप के पॉइंट चार्जेस के बीच में जो Equipotential Surfaces हैं वो एक दूसरे से रिपेल होते हुए दिखाई देती है। Equipotential Surfaces की नेक्स्ट प्रॉपर्टी है कि दो Equipotential Surfaces कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती। अब इसका रीज़न क्या है? हम जानते हैं कि किसी भी रीजन में जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो हमेशा Equipotential Surface के परपेंडिकुलर होता है।
अब यहाँ पे हमने दो equipotential surfaces को एक दूसरे से इंटरसेक्ट करते हुए रिप्रेजेंट किया है। अब अगर हम इन दोनों सरफेसेस के इंटरसेक्शन पॉइंट के ऊपर इस फर्स्ट सरफेस के लिए जो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन है अगर उसे रिप्रेजेंट करें तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन है वो इधर आएगी, यानी कि सरफेस के परपेंडिकुलर होगी। इसी तरीके से अगर हम इस सेकंड सरफेस के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ड्रॉ करें तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो इस सेकंड सरफेस के परपेंडिकुलर इस डायरेक्शन में आएगा। अब यहाँ पे इन दोनों equipotential surfaces के इंटरसेक्शन पॉइंट के ऊपर इलेक्ट्रिक फील्ड की दो दो डायरेक्शंस आ रही हैं, जो कि पॉसिबल नहीं है। यानी कि अगर हमने दो equipotential surfaces को इंटरसेक्ट करते हुए रिप्रेजेंट किया तो उनके इंटरसेक्शन पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड की दो डायरेक्शन रिप्रेजेंट होंगी, जो कि गलत होगा। इसलिए हम कभी भी दो equipotential surfaces को इंटरसेक्ट करते हुए रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। तो गाइज इस वीडियो में हमने equipotential surface और उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में स्टडी किया। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.